हेलो स्टूरेंट्स एक वार फेर तादा स्वागत है मेरे चैनल दे उत्ते आज मैं तो हानू क्लास सेवन्थ चैप्टर नंबर ट्वैल्व दे बारे रीडिंग करके दस्तांगी विद्यार्थियो यह जिड़ा चैप्टर है इस दा नाम है हैचिको दे वर्ड्स मोस्ट लॉयल डॉग सब तो पहले मैं अपनी परसनल फीलिंग शेर करना चाहांगी कि ए लेसन जदों भी मैं रीड किता है या क्लास दे विच टीच किता है ते इस लेसन बहुत ही पावनात्मक है बहुत ही इमोशनल स्टोरी है असी इंसान ता जजबाती हुंदे हैं पर इस लेसन दे विच एक ऐसे डॉग ऐसे कुत्ते दी कहाणी दसी गई है जिनों की वर्ड दा सब तों वफादार एक कुत्ता मन्या गया है जिस दा नाम सी हैचिको हैचिको एक वफादार कुत्ता सी जिस दी आज असी एक कहाणी बढ़ांगे लेसन दा नाम है विद्यार्थियो हैचिको दा वर्ड्स मोस्ट लोयल डॉग हैचिको उस डॉग दा नाम है ते विद्यार्थियो सब तों पहले असी वर्ड मीनिंग बल नजर मारांगे जे असी word meaning चंगी तरह समझ लांगे ते जद असी lesson रीड करांगे ते सान्नों असानी हो जाएगी समझन दे विच First word है Akita Akita विद्यार्थियो कुत्यां दीक किसम दा नाम है नसल दा नाम है Akita Next है Routine Routine है दिन चर्या स्कूल जान दे यां त्यार हो दे यां स्कूल जान दे यां स्कूल तो वापिस आके आसी rest कर दे यां खाना खान दे यां शाम नूपढ़ दे यां खेड दे यां फिर रात नूपढ़ दे यां एक Routine है अगला शब्द है Beloved Beloved हों दा है प्यारा Next word neighborhood पडो़ोस विच receive receive हुन्द है प्रापत करना employs employs हुन्द है करमचारी जड़े किते नोकरी करते हो next word है agriculture agriculture खेती बाड़ी नो खेती बाड़ी दे किते नो agriculture बोलिया जन्द है next word है hammerage इन्हों सी पढ़ांगे hammerage hammerage ता meaning हुन्द है विद्यार्थियो जड़ों किसे नस दा body दे विच साड़े शरीर दे विच किसे नस दा फट जाना जड़ियां blood कैरी कर दिया साड़ियां vessels, nerves उदा जड़ों किसे nerve दा फट जाना उन्हों बोल दे hammerage जड़ी के एक शरीर दे विच कोई problem आ जन्द है devoted सेवा पाव वला accompany साथी show up दिखाना लास्ट वर्ड है museum museum विच अलाग तरहां दे कोई different तरहां दे कोई चीजां रखियां दियां जिनों की लोग देखन जान दे है museum नो पंचाबी दे विच कमांगे अजायब कर जिते एस तरह दिया चीजां होन जिड़े लोग देखना होन असी स्टोरी स्टार्ट करते हैं हैचिको the world's most loyal dog हैचिको the dog was more than just a pet हैचिको एक एस तरह दे कुत्ते दा नाम है जिनों की असी एक पालतू कुत्ता होन दे नाल ही नहीं मननांगे असी उनों उस तों वद मननांगे he was a true companion वो एक सच्चा साथी सी इस lesson दे विच असी पढ़ांगे कि क्यों इस डॉग दे बारे जेड़ा की ताननों पिक्चर दे विच दिख रहा होएगा एक डॉग दे बारे कहाणी दसी गई है कि असली कहाणी है एक रियल स्टोरी है कि उनों एक सच्चा साथी क्यों किया गया इस स्टोरी दे विच अपने मालक मालक नों इंगलिश विच बोल दे या मास्टर मास्टर जिड़ा की एक इंसान सी human friend मतलब डॉग जिड़ा हो एक animal है ते जिड़ा मास्टर है हो एक human friend सी हुदा ओ किस तरह उदे नाल behave करदा सी उदी एक स्टोरी है ते किस तरह उदे नाल वफादारी किती हुने ते ज़दों honor honor दा मतलब मालक master दा मतलब भी मालक honor दा मतलब भी मालक मालक दी death हो जांदी है ते किस तरह उदे अपनी वफादारी नो कायम रखता है हांजी students उदे शुरू करदे हैं सी स्टोरी a golden brown of Akita breed Hachiko was born on November 10, 1923 in a farm in Japan एक golden brown color दा सुनेरी पूरे रांग दा Akita national sambandat dog जिस दा नां सी Hachiko उदा जनम जापान दे एक farm दे विच होया कदों होया विद्यार्थियो 10 नवंबर 1903 पहले भी मैं दास चुकी है कि एक असली कहाणी है ते जरा त्यान नल सुनना है सारे आने in 1924 प्रोफेसर हाइट से ब्यूरो Oino adopted Hachiko students तुसी ये नाम पढ़ रहे होगे पढ़न विच थोड़ी डिफिकल्टी लाग रही होगे इन्हों प्रोफेसर हाइट से ब्यूरो Oino हाइट से ब्यूरो Oino उन्हाने उन्नी सो चोवी दे विच प्रोफेसर से गे हाइट से ब्यूरो Oino उन्हाने इन्हों अडॉप्ट कर लिया मतलब जिस तरह तुसी किसे तो कुत्ता लंदे हो अपने कार्च पालना नो उसी तरह इन्हाने भी उन्हों अडॉप्ट कर लिया and brought him to live with him in Shibua a small town in the neighborhood of Tokyo second word आया है जेडा तानो प्रनाउंस करना थोड़ा मैं समझा मागी Shibua Shibua एक चोटे जे कस्वेदा नाम सी जित्थे की प्रोफेसर हाइट से ब्यूरो Oino Rende सी ओ किदे नेडे सी पिंड टोकियो शेहर दे नेडे जा पान दा एक मशूर शेहर है जिसा नाम है टोकियो उधे नेडे एक कस्वा सी छोटा जिया Shibua उथे ओ प्रोफेसर रेंदे सी कर दे की सी ओ प्रोफेसर हाइट से ब्यूरो Oino taught in the agriculture department of Tokyo Imperial University जडे ओ प्रोफेसर सी तोकियो Imperial University दे विच टीच कर दे सी agriculture department दे विच खेती बाडी विवाग दे विच Every morning the professor would walk to Shibua real visitation and Hachiko would also go with him to see his master take the train to walk हार रो सवेरे जदों प्रोफेसर Shibua railway station विच जान्दे सी अपने कार्टो Shibua railway station ते उत्थो Imperial University जडी Tokyo Imperial University सी ओधी train पड़दे सी उत्थो क्योंकि उत्थे प्रोफेसर सी टीच कर्दे सी ते ओर रोज railway station जदों जान्दे सी train लैंड ली ते हमेशा ही Hachiko उना दे नाल जान्दा and Hachiko would also go with him to see his master take the train to work ओधे देखदा सीगा कि उधे master चेड़े है उधे मालक चेड़े है उधे नाल उनानु देखना उनु पसांद सी कि उधे train ते चड़न चड़के जारे सी कामनू ओ रोज इसी routine जान्दा सी After finishing the day's classes the professor would take the train back जदो प्रोफेसर अपनिया classes लेलेंदे उनिवर्स्टी विच ओ शामनू by train वापिस आंदे शिबुआ रिल्वी स्टेशन and return to the station at 3 p.m. ते ओ कदों वापिस आंदे? पूरें तिन वजे हैचिको वोड रीच दो स्टेशन हैचिको तिन वजे दे करीब स्टेशन ते पहुंच आंदा क्यों पहुंच दा? ओ अपने मालक नू दुबारा रिसीब करन आंदा सी उननानू लेन आंदा सी and wait for the professor and accompany him on his walk back to his home तुसी देख्या होएगा कि कहीं बरी मालक दे नाल डॉग चल्ले हुंदे है उसी तरह एवी बड़ा खुश होके प्रोफेसर नाल आंदा and accompany him ते उननू साथ दिन दा चलन दे विच कर तक पहुंचन दे विच the pair followed the same routine every day ए दोननो pair मतलब ए दो पर जड़े एक डॉग ते एक प्रोफेसर इननानो pair किया गया है कि दो जने followed the same routine every day और रोज एक कोई दिन चर्यानों follow करते सी Everyday Hachiko would be there to receive the master at the same time हार रोज Hachiko अपने मालक नो लैन वास ते तीन वजे रोज same time ते पहुंचान दा The master and Hachiko kept this schedule हमेशा होनाने इकोई अपना दिन चर्यानो रख्यावयासी Until Until दा मतलब हुंदा है विद्यार्थियो उदों तक One sad day in May 1925 कदों तक जदों तक की दुखी दिन नहीं आया ओ दिन सी May महीने दा उनिसो पच्ची दे विच जदों की हैचiko साल या सवा साल दा हुएगा Professor Oino suffered a sudden brain hemorrhage while teaching and passed away उस दिन की होया से के Professor Oino नो brain hemorrhage होया word meanings में दास चुकी है hemorrhage मतलब नस पचना brain दे विच साथे दिमाग दे विच नसा होन दिया है ओ अचानक जदों teach कर रहे से university दे विच ते अचानक उना नो दिल दा दोरा पया and passed away passed away students मतलब he died ओ खतम हो गए उना दी death हो गई that day Hachiko showed up at 3 p.m. as usual उस दिन Hachiko फिर रोज दी तर आई तिन वजे उत्थे पहुँच गया but his beloved master never came back beloved दा मतलब उन्दा है प्यारा master मतलब मालक पर उदा प्यारा मालक कदे वापस नहीं आया Hachiko returned the next day at the same time Hachiko फिर अगले दिन दुबारा उसी समय ते वापस आया hoping that you know would dare to meet him कि I know उत्थे जरूर मिल जावेगा of course the professor did not return बेशक प्रोफेसर उत्थे वापस नहीं आये but his loyal Hachiko never gave up hope पर उना दे वफाधार डौग Hachiko ने उमीद नहीं छड़ी ओ अपने मालक नू उडीकन ले रोज लैंड वासते मिलन वासते रोज दिन वजे उत्थे पहुँँ जान्द Hachiko was at Shibua station the next day again at 3 p.m. अगले दिन फिर उसी station ते Shibua जित्थे और एंदा सी उडे रेलवे station ते अपने मालक नू लैंड तिन वजे पहुँँ गया then the day after अगले दिन फिर पहुँँचिया and the day after that अगले दिन उस तो अगले दिन फिर पहुँँचिया soon the lonely dog begin to draw the attention of the other passengers जल्दी ही soon the meaning उन्दा students जल्दी ही lonely मतलब इकल्ला जेडा कोई इकल्ला होया उनू बोल दिया lonely lonely dog ओ dog railway station उन्दा सी begin to draw the attention attention उन्दा त्यान खिचना draw the attention मतलब त्यान खिचना of the other passengers जेड़े passenger उत्ते डेली आरे सी उन्दा त्यान जेडा सी उस lonely dog वाल जाना शुरू हो गया कि ये dog जेडा है ये रोज आ रहे है सारे ने notice करना शुरू किता कि रोज एन्दा कवजे दे करीब एथे कुमदा है at first शुरू विचता the station workers were not friendly with the dog station ते चेड़े कम कर दे सी कम में सी ओ भी dog दे नाल friendly नी सी कुले मिले हो ये नहीं सी but after some time people started looking out for him पर कुछ समे बाद लोग का दा जेडा त्यान सी ओदे वाल खिचिया गया कि लोग की उन्हों लबदे सी कि आज हैचिको कित्ते है कदों आएगा even the station employees word meaning चे में दास चुकी है employees मतलब करमचारी जेड़े उते काम करते सी would bring food and treats for the devoted dog वो अप उदे लेई खाना लेके आंदे सी ते उन्हों उस डॉग नो devoted मतलब सेवा पाव वाले उस कुत्ते नो treats दिन्दे सी खान पे नो चीज़ा दिन्दे सी and sometimes sit and keep him company ते कहीं वाहर ता हुदे कोल बैठके उन्हों company विदिन्दे सी साथ विदिन्दे सी the days turned into weeks इस तरह एक एक दिन करके कुछ हफते भी ते then months फिर महिने भी ते then years ते फिर साल भी ते and Hachiko returned each day to wait Hachiko उत्थे हार रोज दिन वजे उडिकन आंदा अपने मालक नो के आज मेरा मालक इस ट्रेंचों उत्तरेगा His presence made a great impression on the local people of Shibua उदी इस उपस्तिती ने उदी इस होंद ने local जडे लोक सी गे उत्थे दे रैन वाले शिबुआ दे उना दे दिलो दिमाग ते अलाग जया असर किता ओ हैरान होगे कुट्टे दी loyalty नो देखके उदी वफादारी नो देखके उदे प्यार नो देखके अपने मालक ले and for them he became a symbol of loyalty and faith, a hero ओ symbol बाण गया एक संकेत, एक चिन बाण गया वफादारी दा, विश्वास दा ते ओ एक hero दी तरा, जिदना एक hero हुंदा उस तरा लोकां दे विच पसंदी दा बाण गया one of the professor ओईनो's former student professor ओईनो जेड़े उदे मालक सी उना दा एक student सी गा former student मतला पुराणा पड़े आओया एक student सी उदा ना सी hero kichi saito hero kichi saito was an expert on the akita breed of dogs akita breed सी नसल सी कुत्यां दी उदा ओई expert सी he came to know of hachiko and his routine जदो उने hachiko उस dog बारे सुनेया कि उना दे जडे professor सी ओईनो उना दा वफादार कुत्ता है ते ओँ केडी routine रोज फोलो कार रहे है रोज तिन वजे जा रहे है अपने मालक नो मिलन ले लबन ले he decided to take the train to shibua to see if hachiko would still be waiting उस student ने जिस student दना सी hero kichi saito उने decide किता कि ओ train ते जावेगा उसी समेज shibua ते देखेगा कि hachiko आज भी उस अपने मालक दी उडीक कार रहे है when saito arrived at the station जदो saito उस station ते shibua दे station ते पहुंचिया he saw hachiko there waiting for his master उने देखिया कि आज भी hachiko अपने मालक दी उडीक का रहा सी he wiped a tear from his cheek उसने अपनी गल तो अपने हंजू उन्जे he waited for hachiko to make the next move ओ उडीकन लगगा कि hachiko हुन की करता है after a long wait बहुत देर उडीक के hachiko stood up hachiko उत्थे खडा हो गया and went from there ते उत्थो चला गया साइटो जेड़े की ओईणो दे प्रोफेसर ओईणो दा स्टूडेंट सी साइटो फोलोड दा डाग फ्रॉम स्टेशन ओने स्टेशन तो हूं डाग नो फोलो किता पिच्छा किता to the home of ओईणो जेड़ा सी ओईणो दे एक पुराणे माल्ली सी जेड़ा फॉमर स्टूडेंट सी ओद्धा ही फॉमर गार्डनर मतला पुराणा माल्ली सी जेड़ा ना सी क्यूजा ब्यूरो को बाईशी ओधे कार चला गया who had adopted हैचिको जिने की हैचिको नो हून adopt कर लिया सी जेड़े को नो हैचिको रह रहा सी बट हैचिको waited only for ओईणो जेड़ा हैचिको सी आज भी अपने प्रोफेसर दी ही वेट कार रहा सी अपने मालक दी ही वेट कार रहा सी for nearly a decade ते उडिक होन 10 साल दी हो चुकी सी after his master passed away उज़े मालक नो मरे होए इस दुनिया तो गए होए 10 साल हो चुकी सी the dog continued to show up at the same spot every day until हैचिको died at the age of 11 on March 8 1935 हैचिको हार रोज उसी जगा ते जान्दा रहा उसी railway station ते जित्थे की उसे मालक पहुंचदे सी उदो तक जान्दा रहा जदो तक ओ मर नहीं गया 11 साल दी उमर तक उदी डैथ होई March 8 1935 ते बिच the dog became a symbol of loyalty in Japan ओ डॉग एक सिंबल बन गया एक चिन बन गया वफादारी दा जापान देश दे अंदर and now for the word ते आज दुनिया उदा नाम जान दी है as a mark of respect and affection for the loyal dog उस वफादार कुटे नो एक आदर देन ली एक सम्मान देन ली उसनो लोका ने people started calling है चिको चिकन हैचिको उनू जापान दे लोका ने चिकन हैचिको वलाना शुरू किता which means हैचिको दा फेटफुल डॉग चिकन बेटा एज एक जैपनिस वर्ड है इदा मीनिंग है वफादार कुटा इन दे मैमरी ओफ हैचिको हैचिको दी याद विच statues have been built in Shibua Shibua दे विच शेर दे विच बुद बनाये गे हैचिको दे one at the place where he always met his master इक ता बुद उस जगा दे ही बनाया गया जित्थे अपने मालक नू उडिकन जान्दा सी when Oinyu came back from work हैचिको's body has been preserved in the museum आज भी हैचिको दी body जडिया है मुजियम दे विच रखी गया है yes you can still meet हैचिको if you go to Japan जे ता नू कदी भी विद्यार्थियों मुखका मिले जपान देश जान्दा ते तुसी आज भी मुजियम दे विच उसनू मिल सक दे उदी body रखी गया है उदी statues मिल जान्गे एक wall है हैचिको दी respect दे विच शिबोवा शेर दे विच उदी याँ paintings बनिया होई है उदी statues बने होई है ते तुसी आज भी उदी जड़ी picture है वो देख सकते हो एक statue ता दे सामने एक statue बनिया होई है शिबोवा दे विच ते एक ए railway station ते statue बनिया होई है ते विद्यार्थियों मैं उमीद कर दिया कि आज जड़ी story है Hatchiko the bird's most loyal dog ता नों पसांद आई होएगी ते तुसी comment करके दसी हो तान वात